नमस्कार, मैं मोहम्मद ज़ैफ और आप देख रहे हैं 24 Tak News. कुछ ही दिन पहले एक फैसला आया, कोर्ट ने फैसला किया कि आरोपी नहीं आ, आ, आरोप जो है वो सिद्ध नहीं होते क्योंकि जिसने भी भड़काऊ भाषण दी है वो मुस्कुराते हुए दी है। बिल्कुल आप समझ गए होंगे, हम अनुराग ठाकुर की बात कर रहे हैं। इस पर जवाब देने के लिए हमारे साथ जो मौजूद हैं वो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कार्यकर्ता पंडित क्षितिज द्विवेदी जी मौजूद हैं। को कोर्ट ने यह कह दिया कि आरोप सिद्ध नहीं होते क्योंकि वो आरोपी नहीं सिद्ध होते हैं क्योंकि वो मुस्कुराते हुए भाषण दिए हैं। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, कैसे इस फैसले को आप देख रहे हैं?
अरे अनुराग ठाकुर जी, मैं आपसे बात भी कह रहा कहना चाहता हूँ और कह भी रहा हूँ, आपने जो भाषण दिया उसका इंसाफ भी मजलिस करेगी, याद रखिए। हम भी हंस रहे हैं, आपको धमकी दे रहे हैं। अब मैं बोल दिया धमकी दे रहे हैं तो हो सकता है मुकदमा करा दे। हम हंसते हुए आपसे भड़काऊ भाईजान की तरीके बात कर रहे हैं, हो सकता है कि मुकदमा हो जाए, लेकिन हम भी बाइज्जत बरी हो जाएंगे जब अनुराग ठाकुर हो गए। हंसने पे थोड़ी ना मुकदमा है।
तो क्या क्या धमकी क्या दे रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं?
आज आपकी सत्ता है, आज आप मुसलमानों से इंसाफ कर रहे हैं, दलितों से इंसाफ कर रहे हैं। देश की जनता और uttarpradesh की जनता देख रही है कि आपने क्या इंसाफ किया। देश की जनता को आपने जिस तरीके से मूर्ख बनाकर, बताइए मुझको, अमित शाह के जो सुपुत्र हैं बड़े खूबसूरत दिखते हैं, ऐसे हैं, उनके पास पहले कितना आप कर्जे में डूबे थे और जैसे ही सत्ता आ गई सारा कर्जा कहाँ चला गया, सारा कर्जा कैसे उतर गया, मैं अमित शाह जी से पूछ रहा हूँ। लेकिन अमित शाह जी को एक बात भी बता रहा हूँ, जिस दिन मजलिस uttarpradesh की गद्दी पर बैठेगी, जिस दिन मजलिस का नुमाइंदा प्रधानमंत्री पर बैठेगा, और याद रखिए हिजाब वाली एक दिन प्रधानमंत्री के पद पर बैठेगी, याद रखिए उस दिन आपके साथ इंसाफ होगा।
तो हर बात आप मुस्कुरा मुस्कुरा के क्यों कह रहे हैं?
मुस्कुरा के हम लोग बात बता रहे हैं, मुस्कुरा के हाईकोर्ट ने कहा आप मुस्कुराते रहिए, अब मुस्कुराना भी गलत है क्या? अब योगी जी ने और मोदी जी ने हमारे मुस्कुराहट पे ताला डाल दिया है।
यार मजे के आदमी हो यार तुम, बिल्कुल मतलब बिल्कुल हर सवाल के जवाब मुस्कुराते हुए दे रहे हैं। अब देखिए योगी जी जो है एक्शन में हैं, हर जगह पर बुलडोजर चला रहे हैं, बुलडोजर बाबा के नाम से प्रसिद्ध हो गए हैं। अब बुलडोजर चला रहे हैं, आप ठहरे पंडित, अब आप भी डरिए क्योंकि 2017 और 22 के दरमियान में बड़े पंडितों को निपटाया गया है।
देखिए पंडितों को निपटाना तो अब देखिए, अब ये बाबा गोरखनाथ की पूजा करते हैं, हमने भी इनको नमन किया। ये राम की बात करते हैं, हम भी बात करते हैं। लेकिन आपको पता होगा इस दुनिया का सबसे बड़ा अगर कोई ब्राह्मण था तो वो रावण था। राम की लड़ाई रावण से, योगी की लड़ाई ब्राह्मण से। मारे रहो मारे रहो मारे रहो,
हाँ, राम की लड़ाई रावण से,
रावण से, योगी की लड़ाई ब्राह्मण से।
ब्राह्मण से।
रावण सबसे बड़ा ब्राह्मण, इसका मतलब राम का दुश्मन कौन,
ब्राह्मण
योगी का दुश्मन कौन?
ब्राह्मण।
मैंने नहीं कहा, आपने कहा, मुकदमा आप पर है।
लेकिन आप बता रहे, हम भी मुस्कुरा के ही सवाल पूछ रहे हैं, ये ना सोचिएगा, क्योंकि कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो मुस्कुरा कर बोलने वाले पर कोई भी फैसला नहीं आने वाला है। अब सीधे सीधे एक बात,
तो मुस्कुरा कर मुस्कुरा कर तो हमारे नेता भी बोलते हैं, बैरिस्टर asaduddinowaisi साहब। तो आप लोग उनको भड़काऊ भाईजान, भड़काऊ भाईजान, नफरती भाईजान के नाम से फेमस कर दिए। अरे हम तो कह रहे हैं, हम तो योगी के भी भाईजान, हम तो मोदी के भी भाईजान, हम तो अमित शाह के भी भाईजान, हम तो अकबर ओवैसी के भी भाईजान, हम इस पूरे देश के भाईजान। तो आप लोग हमसे इतना क्यों चिढ़ते हैं?
अरे जब बीजेपी को जिताएँगे तो लोग चिढ़ेंगे ही ना।
हम बीजेपी को जिताते नहीं हैं, हम बीजेपी को बर्बाद कर देते हैं। बीजेपी को निस्तो नाबूद करने की राजनीति है हमारी, क्योंकि बीजेपी ने जो नफरत की राजनीति, हमारी लड़ाई बीजेपी से नहीं है। मैं आपको आज बता रहा हूं, हमारे सदर साहब ने भी कहा हमारी लड़ाई बीजेपी से नहीं है, हमारी लड़ाई उसकी विचारधारा और संघ परिवार से है।
अरे लेकिन योगी जी ने देखिए कह दिया है कि मुसलमान से मुझे बहुत प्यार है। अंत में उन्होंने ये भी कह दिया, भाई अब क्या बाकी है, रह गया है, भाई योगी से क्या उम्मीद रखते हैं? उन्होंने कह दिया मुसलमानों से मुझे प्यार है।
देखिए, जब 2022 का चुनाव आया तो उन्होंने 80 और 20 की बात कर दी, कैराना में जाके गर्मी निकालने की बात कर दी, तब उनको प्यार नहीं आया। लेकिन जिस दिन विधानसभा का लास्ट डेट का 7 मार्च का चुनाव निकला, ठीक है, उसी दिन शाम को उनका बयान आ गया कि हमको मुसलमानों से प्यार हो गया। ये तो मैं समझ रहा हूं योगी जी आपको किससे प्यार है, ये मैं समझ रहा हूं आपके जुबान से आपसे कहलवाया गया है, मैं सब जानता हूं।
अच्छा एक चीज बताइए, कोर्ट तो बाद में फैसला करेगी कि आप अपराधी हैं कि नहीं, आप गुनहगार हैं कि नहीं, वो तो कोर्ट बाद में फैसला, उससे पहले बुलडोजर बाबा बुलडोजर लेके दरवाजे पे पहुंच जाएंगे आपके, तब क्या करेंगे?
देखिए, बुलडोजर बाबा मेरे घर पे बुलडोजर चला देंगे, मैं दूसरे के घर में आराम से सो लूँगा, सबके घर में एक एक दिन सोऊंगा। मेरे लोग इतना मुझको प्यार करते हैं, हमारी मजलिस की इतनी ताकत है। लेकिन इंसाफ और नाइंसाफ़ी में बहुत बड़ा अंतर है। आज हम लोगों के साथ इंसाफ नहीं हो रहा, नाइंसाफ़ी हो रही है। और याद रखिएगा, हर एक अंधेरे के बाद सूरज जरूर निकलता है। अभी अंधेरा फैला हुआ है, सूरज जरूर निकलेगा।
अरे तो इंसाफ दिलाने के लिए द कश्मीर फाइल्स के लिए मोदी जी ने तुरंत देखिए तारीफ कर दिया और कहा कि वाकई में पंडितों के साथ अन्याय हुआ है, इंसाफ दिलाने के लिए तो।
आपने कहा कश्मीर फाइल्स की आप बात कर रहे हैं, तो कश्मीर फाइल्स से जितनी कमाई हो रही दीजिए कश्मीरी पंडितों को, क्यों नहीं दे रहे हैं? करोड़ों अरबों रुपया कमाई हो रही। अरे मोदी जी आपने टैक्स फ्री कर दिया। अभी आपसे एक जगह एक बीजेपी के नेता ने कहा कि पिक्चर की टिकट की वैल्यू ज़ीरो कर दी जाए, फ्री में टिकट दिखाई जाए। तो वहाँ के डायरेक्टर ने कहा, नहीं, मैं पैसा कमाना चाहता हूँ, मैं मैं पैसा कमाऊँगा। तो आप पैसा कमाने के लिए पिक्चर बनाए हैं, देश के लोगों के भले के लिए पिक्चर नहीं बनी।
बात नहीं समझ में आ रही, ठहरे पंडित आप भी, कश्मीर में पंडितों का हत्या किया गया और आप जो है उसका विरोध कर रहे हैं, हजम नहीं हो रहा पंडित जी।
आपको पता है कि उस समय सत्ता किसकी थी, केंद्र में, राज्य में राज्यपाल किसका था? आप क्यों नहीं रोक पाए? आप खुद नहीं रोकना चाहते थे कि अगर रोक देंगे तो आगे चल के हमारा भविष्य कैसे उज्जवल होगा। लेकिन हम लोग ये नहीं चाहते। हम लोग चाहते हैं इस देश की जो बुनियाद है वो शिक्षा की तरफ़ पे बढ़े। इस देश में जो लगभग सत्तर परसेंट अशिक्षित लोग हैं वो पढ़ें, लिखें, आगे बढ़ें, इस देश का नाम रोशन करें। हमारे साहब ये चाहते हैं, इसी के लिए जितनी उनकी तथा है, जितनी उनकी पावर है, वो छत्तीस हज़ार बच्चों को फ्री पढ़ाते हैं। स्वास्थ्य की ऐसी सुविधा देते हैं कि बताइए uttarpradesh, बिहार, जिधर आप चले जाइए, जिधर उत्तराखंड में इनकी सरकार है, गोवा में है, पंजाब में केजरीवाल की बनी, पहले दिल्ली में थी। ठीक, आप बताइए कितने अस्पताल खोल दिए इन्होंने जिसमें फ्री में इलाज होता हो, कितने स्कूल खोल दिए।
तो पहले आप कश्मीरी पंडित का जो कश्मीरी पंडितों पर जुल्म हुआ है, पहले वो मूवी देखिए जाके, सबसे पहले तो वो करिए।
हमको देखिए न, आपने कश्मीर पंडितों की मूवी देखी, उसके बाद आपने एक वीडियो भी देखी कि एक देश का गद्दार, देश का गद्दार आदमी जाकर तलवार लेकर एक मुसलमान भाई के दुकान पर जाकर हमला करता है, तो ये बताइए वो देश के साथ गद्दारी नहीं कर रहा है? इस देश के अंदर रहने वाले लोगों को अगर कोई मारता है तो मर्डर केस में उसको जेल हो जाती है। बताइए उसने जाकर हाथ मारने की कोशिश नहीं की, अटेम्प्ट टू मर्डर के केस में उसको अंदर कीजिए। आपके पास सीसीटीवी फुटेज है, आपने क्यों नहीं किया? हमारे asaduddinowaisi साहब पर गोली चलाने वाले दो आतंकवादी, याद रखिए, दो आतंकवादी जो हिंदू युवा वाहिनी से ताल्लुकात रखते थे, जिसके भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं के साथ फोटो थे, आप ही का भाजपा का नेता जाकर मिला ना, हमारा तो नहीं नेता मिला, आजपा आप ही का भाजपा का नेता जाकर मिला और कहता है कि आपका केस लड़ूँगा, आपके साथ इंसाफ होगा। एक ऐसा सांसद जो मजलूमों की आवाज उठाता है, जो नाइंसाफी के खिलाफ बोलता है, इंसाफ की बात करता
अरे सुरक्षा बढ़ा तो दी गई, तुरंत सुरक्षा मिल गई, और क्या चाहिए?
सुरक्षा लेके क्या करेंगे जब देश के अंदर ऐसे आतंकवादी घूम रहे हैं खुद खुलेआम? सुरक्षा लेकर क्या करेंगे? हमको जेड प्लस कैटेगरी की सिक्योरिटी नहीं चाहिए, हमको ए प्लस कैटेगरी का सिटीजनशिप दीजिए, ए प्लस कैटेगरी की शहर बनाइए। अगर आप नहीं बना सकते तो मैं खुलेआम कह रहा हूं, बेकार है ऐसे गृह मंत्री के नाम पर।
मुस्कुरा के बोलिए।
मुस्कुरा कर बोल देते हैं योगी अगर आप ऐसा जेड प्लस से कैटेगरी सिक्योरिटी देकर अगर हमको ए प्लस कैटेगरी के नागरिक नहीं बना सकते तो बेकार है गृह मंत्री के नाम पर, छोड़ दीजिए पद।
हाँ, क्या कह रहे हैं, फिर से बोलिए।
और मैं योगी जी और मोदी जी से भी कह रहा हूं, मुस्कुरा कर कह रहा हूं, मोदी जी छह महीने के लिए प्रधानमंत्री पंडित क्षितिज द्विवेदी को बना दीजिए। यकीन मानिए, अगर कुत्ते की तरीके विजय माल्या, नीरव मोदी को अगर मैं इंडिया ना घसीट के लाया तो जो कहिएगा नाम बदल दूंगा।
तो ये नीरव मोदी के लिए आप गुस्से में, मोदी जी के लिए हंसते हुए?
मैं मोदी जी देश के प्रधानमंत्री है, मैं उनका सम्मान करता हूं, देश के नागरिकों ने मिलकर बनाया है।
हाँ।
लेकिन नीरव मोदी ने देश के पैसे को दूसरे देश में जाकर बर्बाद किया है, देश के पैसे को, गरीब जनता के पैसे को लूटा है, इसलिए मैं उसकी बात कर रहा हूं।
तो आप क्या कर रहे हैं मजलिस में, मैं नहीं समझ में आ रहा है। आप भी जाइए बीजेपी में शामिल हो जाइए, कहीं ना कहीं पद पे संभालिए और बढ़िया से राज कीजिए पाँच साल।
देखिए, मुझको बीजेपी में मैं जाऊंगा, मुझको पद मिल जाएगा, लेकिन मैं गरीब और मजलूमों की आवाज को नहीं उठा सकता। जो अपनी आवाज को नहीं उठा सकते उनकी आवाज को बुलंद करने के लिए मैं मजलिस में आया हूं। और जब तक जान रहेगी, जब तक हौसला रहेगा, तब तक गरीबों की बात करता रहूंगा, मजलूमों का साथ देता रहूंगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कार्यकर्ता पंडित क्षितिज द्विवेदी जी मौजूद, जिनसे हमने वो हर सवाल पूछने की कोशिश की, लेकिन हर एक सवाल का बड़े ही प्यार से मुस्कुराते हुए इन्होंने जवाब दिया है। और प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री और गृह मंत्री से लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तक उन्होंने तंज कस दिया और साथ ही साथ अनुराग ठाकुर को भी इन्होंने धमकी दे दिया कि सत्ता तो आने दीजिए, फिर पता चलेगा कि तुम्हारे साथ कैसे इंसाफ किया जाएगा। कैसी लगी वीडियो, आप अपना राय जरूर दें कमेंट्स बॉक्स में, और अगर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कैमरामैन चांद के साथ मैं मोहम्मद ज़ैफ, लखनऊ।